सब्सक्राइब कीजिए TECH AMAN चैनल को और बेल आइकन को दबाइए लेटेस्ट टेक्नोलॉजी वीडियो सबसे पहले देखने के लिए।
हेलो दोस्तों, आप देख रहे हैं TECH AMAN यूट्यूब चैनल और मेरा नाम है अमन। तो दोस्तों, आज के इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि आप कैसे अपने एंड्रॉयड मोबाइल में ON SCREEN NAVIGATION के ऑप्शन को ENABLE कर सकते हैं। तो फ्रेंड्स, अगर आपको नहीं पता ON SCREEN NAVIGATION है तो मैं आपको बता देता हूँ। आपने कभी अपने या किसी फ्रेंड के फ़ोन में देखा होगा कि डिस्प्ले के अंदर ही उसमें होम बटन, बैक बटन और रिसेंट बटन मिल जाता है। और अगर आपके फ़ोन में वो नहीं है तो आप भी अपने फ़ोन के अंदर ही, मतलब डिस्प्ले पे ही वो ऑप्शन पा सकते हैं। तो ये फ़ोन के अंदर ही होता है और मैं आपको बताऊंगा कि इसे कैसे ENABLE करना है। तो फ्रेंड्स, वीडियो शुरू करने से पहले मैं आपको एक बात बता दूं कि अगर आपने अभी तक हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो आपको वीडियो के नीचे सब्सक्राइब का बटन दिख रहा होगा, ज़रूर सब्सक्राइब कर ले। तो फ्रेंड्स, बिना आपका समय गंवाए चलिए आज की वीडियो शुरू करते हैं। तो आप जाए अपने सेटिंग्स में, सेटिंग्स में जाए और उसके बाद आप चले जाए अबाउट वाले सेक्शन में। तो फ्रेंड्स, यहाँ पे जो मेरा फ़ोन है, मैं बता दूं कि यहाँ पे Lenovo Z2 Plus है मेरा। तो ये वाला जो ट्रिक है या जो ऑप्शन है ये सिर्फ Lenovo Z2 Plus के लिए ही है। तो अगर आपका कोई और मोबाइल है तो आप चिंता ना करें, मेरे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर ले, क्योंकि इसकी अगली वीडियो जो होगी मैं उस पर बताऊंगा कि आप कैसे किसी भी एंड्रॉयड मोबाइल में जो ये होता है ON SCREEN NAVIGATION वाला बटन कैसे ENABLE कर सकते हैं। तो चिंता मत करें, मैं आपको बताऊंगा। तो जैसे कि देख सकते हैं यहाँ पे लिखा हुआ है ज़ुक वर्जन, ZUI वर्जन। तो ज़ुक वर्जन पे क्लिक करें। फ्रेंड्स, इसके बाद लिखा आ रहा है you are now a developer. तो हमारे यहाँ डेवलपर ऑप्शन ENABLE हो गया है। तो उसके बाद हमें जाना है सेटिंग्स में, एडवांस सेटिंग्स, और उसके बाद आपको यहाँ दिखेगा डेवलपर ऑप्शन, इसको ओपन कर ले। और उसके बाद जब आप स्क्रॉल डाउन करके थोड़ा नीचे आएंगे तो यहाँ पे आपको दिखेगा इनपुट, और इनपुट का जो ये तीसरा ऑप्शन है इसमें है on screen back home recent, मतलब ON SCREEN NAVIGATION। तो इस पर क्लिक कर दें। तो फ्रेंड्स, जैसा कि आपको शो हो रहा होगा कि मैंने जब ENABLE किया तो यहाँ पे आपको थ्री जो होते हैं बैक होम और रिसेंट बटन वो आ गया है। अगर मैं इसे डिसेबल करता हूँ तो ये चले गए। तो ENABLE कर दें और उसके बाद आप चाहें तो यहाँ से डिसेबल डेवलपर ऑप्शन, उसके बाद ये डेवलपर ऑप्शन गायब हो जाए, तो मैं कर देता हूँ। तो देख सकते हैं फ्रेंड्स, यहाँ पे डेवलपर ऑप्शन हट गया है। तो बस दोस्तों, आज की वीडियो में इतना ही था। अगर आपको ये वीडियो पसंद आया हो तो इस वीडियो को ज़रूर लाइक करें और अपने दोस्तों के साथ शेयर करें, और अगर आप चाहें तो हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब भी कर सकते हैं। ओके दोस्तों, बाय।